हेलो दोस्तों मैं आपका डेरी फार्मर दोस मदसुदन हाजिरे फिर से नई और सही जान करेगी साथ आज का जो टोपिक है कि डेरी फार्मिंग में इंकम होगी या नहीं यानि कि कहीं सारे मित्र ऐसे हैं जो हमें कमेंट करते रहते हैं कि उन्हें dairy farming शुरू करना है तो क्या वह कर सकते हैं और कितनी उनकी monthly income हो सकती हैं क्या वो labor के द्वारा dairy farming करवा सकते हैं तो सारी जानकारी हम देंगे वीडियो के माध्यम से वीडियो को पूरा देखिएगा चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को शियर लाइक जरूर करिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा जिससे कि आने वाले वीडियो की notification आपको मिलती रहें तो जिसा कि हम शुरू करें कि क्या dairy farming में आपको मुनाफ़ा होगा या नहीं तो सबसे पहले बात करते हैं कि dairy farming में ऐसा नहीं है कि हर कोई बंदा मुनाफ़ा कमा सके तो इसमें condition क्या होती है कि सबसे पहले आपका experience जो होता है यानि कि आप यदि शुरूआत करते हैं पाँच गाए आप ले आते हैं experience बिल्कुल zero है तो उन पाँच गाए को ले आते हैं एक साथ और कहीं न कहीं dairy की शुरूआत करते हैं सारी milking machine भी आप ले आते हैं फर्ष अच्छा करवा लेते हैं मेटर लगवा लेते हैं फोगर लगवा लेते हैं परन्तु जो experience है वह नहीं है तो मालो कि काई गाए जनी है आज और उसकी देखरेक हम 20-25 दिन तक सही से नहीं कर पाते हैं नहीं उसका जो treatment है वह नहीं कर पा किसी जान पेचान किसी अच्छे जानकार को साथ ले जाकर गाए अच्छी खरीद लेते हैं पर उसकी केयर सही से नहीं कर पाते हैं तो वह गाए अपने पूरे lactation को खराब कर देती हैं और कई न कई उसके जिम्मेदार आप स्वयम होते हैं तो उसके जो lactation खराब हो जाता ह तो उसका पूरा लेक्टिशन लगबग 2-3 लीटर मिल्किंग या बिल्कुल 0 मिल्किंग पर आ जाता है यदि केयर सही से नहीं होती है हो सकता हूँ वह 4-5 मैने अच्छी मिल्किंग आपको कर दें उसके बाद में होता क्या है कि गाएं प्रेग्नेंट भी नहीं होती है और मिल्किंग कम कर देती है यानि कि शुरुवात में 7-8 लीटर मिल्किंग कर रही होती है और जैसे ही आप से केयर सही से नहीं होती है उसका treatment सही नहीं होता है एकाद बीमारी कोई सी एसी लग जाती है या उसके जन्ने के समय जेर सही से नहीं गिरती है जन्ने के समय आप उसका जो treatment है वह अच्छे से नहीं करते हैं उसका खयाल अच्छे से 20-25 दिन नहीं रखते हैं तो दीरे-दीरे मिल्क कम हो जाता है और प्रेगनेट भी नहीं होती है तो वह लंबे समय तक प्रेगनेट नहीं होती है लगबग 6-7 महीने तक साथ महीने बाद वह मिल्क जीरो कर देती है और प्रेगनेट हो जाती है तो साथ महीने के बाद आपको लगबग नो महीने उसको खिलाना होता है और कई न कई आपको उसे प्रोफिट नहीं होता है और नो महीने तक आप उस गाई को देखते रहते हैं उसको खिलाते रहते हैं उसका खायाल रखते रहते हैं तो कई न कई बहुत आपको लोस देती रहती है इसी प्रकार से जो गाई खरिते हैं केयर सही से नहीं हो पाती है तो यही सबसे बड़ा रीजन है कि गाई जनती है जनने के 20 दिन तक आप उसकी केयर इतने अच्छे तरीके से करें जैसे कि आप एक बच्चे की केयर कर रहे हों आप एक मरिच की केयर करते हैं एक इंसान की केयर करते हैं उसी प्रकार से गाई की केयर करें और गाई की जो लेंग्वेज है यानि कि गाई हर बीमारी का एक इंडिकेशन देती है यदि गाई के पेट में दर्ध होता है तो गाई बार-बार बेठना, उठना करती रहती हैं, गाय बेचे नहीं फिल करती हैं, इसी प्रकार आफरा हो जाता है, तो पेट फुलने लग जाता है, तो कहीं सारी बीमारी, सारी बीमारी का हर एक इंडिकेशन, उस बीमारी की शुरुवाती दोर में हमें पता यही दी लग जाता है, तो गाय क लेक्टेशन भी बच जाता है और कई न कई आपको benefit होने लगता है इसी प्रकार से गाय का selection यदि 5 गाय आप खरीते हैं 5 गाय में यदि आप calculate करते हैं कि 10 लीटर एक गाय का एक समय का तो 50 लीटर मिल्क और 50 लीटर से आप यानि कि 15 रुपए per day यानि कि महिने का 45,000 10,000 आप labor को दे देते हैं तो 35,000 आपको महिना बच जाता है तो यह calculation सरासर गलत हो जाती है कब जब आपकी गाय का selection सही नहीं हो care सही नहीं हो जदि आपकी 5 गाय हैं 5 गाय में से 4 गाय आपको अच्छा milking करती हो यानि 10 लीटर milking करती हो एक गाय आपको 2 लीटर milking करती हो तो क 5 गाय का milk 40 लीटर ही हो पाता है पर calculation आप जब शुरू करते हैं 5 गाय का 50 लीटर से करते हैं इसी प्रकार से हो सकता हो 2 गाय बिमार हो जाए हो सकता हो 3 गाय बिमार हो जाए हो सकता हो 5 गाय अच्छे से आपके फार्म पर जो milking है वह करें और आपका फार्म काफी अच्छी तरीके से चलें तो यहीं है कि शुरुती दोर में काफी समस्याप को आनी होती है तो कहीं न कहीं हो सकता हो एक-दो गाए एकस्पायर भी हो जाए तो हमारी बात करने तो हमारे फार्म पर लगवग 2-3 गाय एक्सपायर हो चुकी थी उसके बाद में भी हम डटे रहें हम काम करते रहें हम जो डीमोटिवेट हैं नहीं हुए जैसे तैसे हम करते रहें गाय बीमार काफी हो गई थी एक गाय ऐसी है जो बिलकुल मरने की पर आ गई थी उसका ट्रीटमेंट करते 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 उसे आज फिर से 5-6 लिटर एक समय का मिलकिंग वापिस से निकाल रहे हैं पांस मैंत लें लगवग 5-6 मैंने प्रेगनेंट पी हैं तो उसका जो लेक्टेशन है वह हमने खराब नहीं होने दिया और कहीं न कहीं आज भी हम उसे profit ले रहे हैं तो मानलो कि कोई सी गाए हैं तो वह बिमार हो गई हैं आप treatment समय पर नहीं करवाते हैं वह गाएं इतनी कमजोर हो गई हैं कि केवल उठती हैं बेटती हैं फीट खाती हैं तो मिलक नहीं देगी तो आपको benefit नहीं मिलेगा यदि care सही है सही treatment उसको मि वापिश से मिल्क देना लग जाएगी लगब 15 दिन मिल्क नहीं देगी उसके बाद में मिल्क देगी हो सकता हो लीटर एकाद लीटर कम दे परन्तु आपको नुकसार नहीं करेगी तो इसी प्रकार से यदि फार्म शुरू करे सोच समझ करे क्योंकि फार्म यदि आज नहीं मिलने वाले हैं आपको उस गाएं की आदी कीमत मिलने वाली होती है क्योंकि एक केयर सही नहीं होने की वज़े से गाएं जैसे ही जनती है और केयर सही नहीं होती है तो गाएं अचानक से आपके उसके जो बोडी का जो वेट है वह कम हो जाएगा गाएं काफी कमजर हो इक गाए से शुरू करें तो इसा नहीं कि आप 4-5 गाए एकhal ली आए और आपको परेशानी होगे। तो आप काफी सोच समझ कर डेरी के शुरुआत करें यसा नहीं कि जो विडिो है डेने शुरुआत करें क्यूंकि नुकसान की शुरुवात हो गई थी तो सबको ऐसा लगा था कि डेरी फार्मिंग नहीं कर पाएगा डेरी फार्मिंग नहीं करेगा पर हम देरे-देरे करते गए करते गए और आज 11.12 गाएं तक पहुँच गए हैं और देरे-देरे हम बड़ा रहे हैं इसी प्रकार से आप देख सेते हैं मैंने जब फर्स टाइम में पेली गाए मैंने खुद जाके खरी दी थी हरियाना से 92,000 में वहां से खरी दी थी 10,000 ट्रांस्पोर्टेशन लगा था तो कहीं न कई एक लाग 2,000 की गाए हमें यहां पर पड़ी थी उसके बाद में भी थोड़ी सी उस गाए में तो उस गाए को हमने 70,000 में सेल कर दिया था तो पेली गाए में मुझे इतना नुकसान हो गया था फिर भी मैं डटा रहा उसके बाद में धीरे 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 अच्छी गाए का सिलेक्शन करता गया और कई न कई बेटर रिजल्ट टेरी फार्म से लेता गया तो इसी प्रकार से आप भी ले सकते हैं कहीं सारी जानकारी हम शेयर करते रहते हैं वीडियो के माध्यम से आपको और भी अधिक जानकारी चाहिए हूँ तो आप कमेंट कर सकते हैं हमारा वोट्षेप नंबर आपको मिल सकता है कमेंट करिएगा वोट्षेप नंबर में आपको शेयर कर दू थैंक्यू फॉर वर्चिंग मिलते हैं अगले वीडियो में नई और सही जान का एकसार है